Hello everyone, welcome to my channel studyandactivitiescorner. मैं दीप्ति सक्सेना आपके अपने चैनल पर फिर से स्वागत करती हूँ। और आज हम बात करने वाले हैं, बहुत सारे बच्चे पूछ भी रहे थे कि क्लास 10th और 12th में NCERT से ही क्वेश्चंस आएंगे या फिर आउट ऑफ सिलेबस भी रहेगा, क्योंकि काफ़ी समस्या ऐसी होती है जब बच्चों का पेपर आता है तो बच्चे कहते हैं कि NCERT से नहीं है, बाहर से आया है। तो चलिए उसी के बारे में बात करते हैं। और इस रिलेट में सरकार ने भी कुछ निर्देश जारी किए हैं और उस न्यूज़ का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आप वो जाके पूरी तरह से उस न्यूज़ को पढ़ सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं। तो CBSE ने 10वीं 12वीं परीक्षा के दौरान आउट ऑफ सिलेबस के जो क्वेश्चंस को लेकर एक निर्देश जारी किया है। बोर्ड के मुताबिक बोर्ड में कई तरह से प्रश्न पूछे जाते हैं, तो उसमें जैसे कि वैल्यू बेस्ड क्वेश्चंस रहते हैं और आपके लॉन्ग शॉर्ट हर तरीके के टाइप्स के क्वेश्चंस रहते हैं। बट इस बार कंपलसरी रहेगा कि आपको MCQ फॉर्म भी ज़रूर मिलेंगे। तो बच्चे पूछते हैं कि NCERT से आएगा या NCERT के बाहर से आएगा, तो मैं आपको बता दूं कि चैप्टर जो आपकी NCERT book है उसके अंदर से भी आ सकते हैं, बाहर कुछ क्वेश्चंस होते हैं उसमें से भी होता है। अब NCERT के बुक के अंदर का मतलब क्या होता है कि आपको चैप्टर को बहुत डीपली पढ़ना पड़ेगा और उसके अंदर कुछ छोटे-छोटे ऐसे पॉइंट्स होते हैं जिसे मार्कआउट करना होता है, जिससे कुछ क्वेश्चंस बनते हैं। तो इसलिए आप कोई भी सब्जेक्ट की तैयारी करें तो बहुत अच्छे तरीके से कीजिएगा, क्योंकि NCERT ही ने ही आ, के बुक में से अंदर से ही आपको क्वेश्चंस प्रोवाइड कराए जाएंगे। और इसके लिए काफ़ी सारी गाइडलाइंस भी, निर्देश भी जारी किए हैं, जैसे NCERT पाठ्यक्रम से ही आपके क्वेश्चंस बनेंगे, दूसरी पब्लिकेशंस की जो बुक्स होती हैं उनसे कोई क्वेश्चंस नहीं मिलेगा आपको, और साथ में वैल्यू बेस्ड भी रहेंगे। साथ में मैं आपको बता दूं कि सारे जो क्वेश्चंस आएंगे ही वो आप NCERT से ही तैयार करें, उसको बहुत अच्छी तरीके से पढ़ें, डीपली पढ़ें, ठीक है। तो बस यही मोटो था कि आज मैं छोटी वीडियो के थ्रू आपको बताऊं कि ज़्यादा परेशान मत होइए। आपके जो भी ऑप्शनल क्वेश्चंस आएंगे यानी कि MCQ बेस्ड क्वेश्चंस आएंगे वन वन मार्क्स के, वो कंपलसरी आएंगे और आपको येस नो रॉन्ग राइट यानी फिलअप्स के रूप में भी मिल सकता है, मगर आपको उसके अंदर ऑप्शंस मिलेंगे, ठीक है। ऑप्शंस मिलेंगे और उन ऑप्शंस में से ही आपको चूज़ करके अपने आंसर्स को देना है। बट आप कोशिश करें कि सारी चीज़ें छोड़कर आप NCERT book से ही अपनी प्रिपरेशन करें। और न्यूज़ का लिंक मैं आपको दे दूंगी, आप वो भी पढ़ सकते हैं। ओके, आई होप सो आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, आपके काम की हो, तो चैनल पे बने रहिएगा। फिर मिलते हैं नया और कुछ खास लेकर। जब तक ओके, टाटा, बाय बाय, नमस्ते, टेक केयर।